Hello everyone, question number one eleven है zero point nine eight raise to minus three is equal to what. So यहाँ मैंने इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन के लिए कुछ शॉर्टकट ट्रिक्स यूज़ की है, इसलिए आप वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा। सो, देखिए सॉल्यूशन क्या होगा इसका। सॉल्यूशन अब अगर हम ज़ीरो पॉइंट नाइन एट की बात करें स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट नाइन एट को हम one minus zero point zero two इस तरह से भी लिख सकते हैं। चाहे तो आप चेक करके देख लो। अगर हम वन से ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू को सब्सट्रैक्ट करते हैं आपको ज़ीरो पॉइंट नाइन एट मिलेगा। ओके, और वापस इसी को हम किस तरह से लिखेंगे, one plus minus zero point zero two, okay, plus minus वापस माइनस हो जाएगा। इस तरह से आप ज़ीरो पॉइंट नाइन एट को इस फॉर्म में भी लिख सकते हो। तो अब यहाँ पर जो हम शॉर्ट ट्रिक यूज़ करने वाले हैं वो है बाइनोमियल थ्योरम। बहुत सारे स्टूडेंट ने ऑलरेडी इस बाइनोमियल थ्योरम को स्टडी कर लिया होगा, क्लास ट्वेल्थ में भी है, क्लास एलेवंथ में भी है और ग्रेजुएशन में भी है। सो बाइनोमियल थ्योरम क्या होता है, one plus x raise to n is equal to one plus n x plus n into n minus one upon two factorial into x square plus n into n minus one into n minus two upon three factorial into x raise to three plus and so on. अब चार टर्म तक इस फॉर्मूले का याद कर ले तो भी सफिशिएंट है। ओके, अब यहाँ पर अगर हमें फाइंड आउट क्या करना है, zero point nine eight raise to minus three. तो अब यहाँ देखो स्टूडेंट, हम zero point nine eight raise to minus three लिख लेंगे is equal to, अब ज़ीरो पॉइंट नाइन एट को किस तरह से लिखा है मैंने, one plus in bracket minus zero point zero two, okay, one plus minus zero point zero two और ब्रैकेट पावर माइनस थ्री। अब यहाँ हमें इस जो ये जो नंबर है या जो टर्म है इसके लिए हमें बाइनोमियल थ्योरम अप्लाई करना है। तो इस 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 चीज़ को और यहाँ पर अगर आप कंपेयर करोगे तो यहाँ पर x की वैल्यू देखो क्या मिलेंगे आपको, x x जो होगा वो होगा x is equal to minus zero point zero two और n की वैल्यू कितनी होगी, n is equal to minus three. Okay, तो बस आपको करना क्या है कि इस इक्वल टू इस फॉर्मूला में आपको n और x की वैल्यू ये पुट करना है, तो आपको zero point nine eight to minus three की वैल्यू मिल जाएंगी। तो देखो यहाँ पर क्या होगा। ओके, तो यहाँ स्टूडेंट्स जैसे कि आंसर्स जो गिवन है आपको वो डेसिमल पॉइंट के बाद सिर्फ टू डिजिट तक गिवन है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगी कि बस इस फॉर्मूला में दो टर्म्स में ही वैल्यू पुट करने वाली हूँ x और n की। तो देखिए आपको क्या मिलेगा यहाँ पर, is equal to One as it is plus n की वैल्यू कितनी है माइनस थ्री और x की वैल्यू कितनी है zero minus zero point zero two plus and so on कर देती हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है। सो, बस आपको इतना ही कैलकुलेशन करना है स्टूडेंट। सो, यहाँ पर आपको मिलेगा वन प्लस, अब माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा और थ्री का multiplication zero point zero two से देखो क्या होगा, zero point zero two multiply by three is equal to देखो क्या होता है थ्री टू ज़ा six, three zero zero, this decimal point as it is three zero zero. तो यहाँ पर आपको मिलेगा जीरो पॉइंट जीरो सिक्स और जब इन दो नंबर्स को आप ऐड कर लोगे तो आपको मिलेगा यहाँ पर one point zero six. Okay, so इस तरह से आपको zero point nine eight raise to minus three की वैल्यू क्या मिलेगी वन पॉइंट जीरो सिक्स। तो यहाँ पर आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट होगा। सो स्टूडेंट इसी तरह से अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आपको ये शॉर्ट ट्रिक यूज़ करना है, यानी सिंपली आपको बायनोमियल थ्योरम यूज़ करना है और इस तरह के क्वेश्चंस को आप सॉल्व इजीली कर सकते हो, ठीक है।